सो mutual fund sahi hai, ये तो आप सभी ने सुना होगा। क्या सच में mutual fund सही होते हैं? अगर आप भी इन्वेस्टमेंट करते हो mutual fund के अंदर या इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, ये वीडियो समझना यानी ये सीरीज देखना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों इन्वेस्टमेंट करना बहुत अच्छी हैबिट होता है, बट क्या mutual fund के अंदर इन्वेस्टमेंट करना सही है? अगर हाँ तो कैसे mutual fund काम करता है भाई, कैसे mutual fund के अंदर आपका पैसा लगता है, आपको एटलीस्ट ये तो पता होना चाहिए, क्योंकि आप अपनी हार्ड एंड मनी लगा रहे हो एंड आपको यही नहीं पता कि भाई मेरे mutual fund के अंदर मेरे पैसे लग रहे हैं, कौन सी कंपनीज के अंदर पैसे लग रहे हैं और कैसे mutual fund काम करता है। पहले ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं आप सभी के लिए mutual fund के ऊपर डेडिकेटेड वीडियोस, राइट राइट यहां पे mutual fund के ऊपर हम बात करेंगे कि भाई mutual funds कितने टाइप्स के होते हैं, ये कैसे काम करते हैं, कैसे यहां पे आपका पैसा ग्रो होता है या फिर आपका पैसा नुकसान तो नहीं होगा आपको इन्वेस्ट कर रहे हो, तो हर चीज हम सीखेंगे, राइट। सबसे पहले दोस्तों देखो, शेयर मार्केट के अंदर नॉर्मली हम दो तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। डायरेक्टली इक्विटी के अंदर, जिसको हम नॉर्मली कहते हैं कि हम गए और शेयर में हमने अपना demat and trading account open किया, हमने किसी पर्टिकुलर शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर दिया। इसके बाद होते हैं दोस्तों फंड्स यानी mutual fund. इसके अलावा भी हालांकि बहुत से तरीके होते हैं, बट जो मोस्ट पॉपुलर है वो, वो है mutual funds. अब भाई mutual fund वाले क्या करते हैं, आपका पैसा अलग-अलग तरीके से शेयर मार्केट के अंदर लगता है, आप सभी को पता होगा, बट उसमें से कैसे वो शेयर्स काम करते हैं। आपको अगर देखो आप पांच सौ रुपए mutual fund के अंदर लगा रहे हो या फिर एक हजार रुपए mutual fund के अंदर लगा रहे हो, तो आपको कितना मुनाफा हो सकता है। अब आपने देखा होगा भाई शेयर मार्केट के अंदर मैं आपको बताऊं, नॉर्मली जैसे सौ रुपए का कोई शेयर आप खरीद रहे हो, अगर उस शेयर का भाव बढ़ेगा एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में या एक साल में, दो साल में, तो उसका मुनाफा आपको होगा। अगर वो सौ रुपए का शेयर एक सौ बीस, एक सौ तीस या फिर दो सौ होता है तो आपको उसमें मुनाफा होता है, शेयर मार्केट के अंदर नॉर्मल चीज है। बट अगर सौ रुपए की चीज रह गई भाई पचास रुपए या फिर सत्तर रुपए, अस्सी रुपए, तो उसमें आपको नुकसान हो जाएगा। बट क्या mutual fund के अंदर आप हजार रुपए लगा रहे हो तो वो हजार रुपए आपके कहां लग रहे हैं, ये चीज तो आपको पता ही नहीं है भाई। चलिए आपको समझाते हैं, राइट। पहले बात करते हैं कि भाई mutual fund कैसे काम करता है, नॉर्मली किन लोगों के लिए mutual funds होता है, ये चीज सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो भाई, ये भाई साहब हैं, ये दस हजार रुपए महीना इन्वेस्ट करते हैं, ये सात हजार रुपए, पांच हजार रुपए, नौ हजार रुपए, आठ हजार रुपए। ये भाई साहब पांच लोग हैं एग्जाम्पल के लिए, ये पांचों लोग इन्वेस्ट करते हैं कहां, ये देते हैं पैसा mutual fund को, यानी ये लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं mutual funds के अंदर। कोई भी स्कीम हो सकती है mutual fund की, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे कौन कौन सी स्कीम्स होती हैं, कैसे काम करते हैं, ये चीज सीखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मान के चलते हैं इन सब भाइयों ने इन्वेस्ट किया या फिर इनके अलावा भी और लोग थे, इन्होंने इन्वेस्ट किया टोटल एक लाख रुपया सबका मिला करके हो गया। जैसे फॉर एग्जांपल आप ऐसे समझो कि मान के चलो मैं दो हजार रुपये महीना इन्वेस्ट कर रहा हूं, आप दो हजार रुपये महीना इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपका पड़ोसी दो हजार रुपये, पांच हजार रुपये महीने, महीना इन्वेस्ट कर रहा है, उस, उसके साथ में बगल वाला पांच हजार रुपये इन्वेस्ट कर रहा है, इसी तरीके से मेरा भाई है कोई तो वो दस हजार रुपये इन्वेस्ट कर रहा है, कोई भी। तो इस तरीके से जब वो पैसा इकट्ठा होता है ना, वो एक बड़ा बिग अमाउंट बन जाता है। मान के चलो मैं तो लाख रुपए एग्जाम्पल ले रहा हूं, वो करोड़ों में चला जाता है दोस्तों, क्योंकि हर महीने आपने देखा कि SIP बहुत होती है mutual fund के अंदर, बट आपको एक्चुअली पता होना चाहिए कि कैसे काम करता है। अब देखो फॉर एग्जांपल इनके पास वन लाख रुपीस हो गए। अब इन सब भाइयों ने पैसा डाला और mutual fund जो एक फंड हाउस होता है, जो जहां पे आपके प्रॉपर फंड मैनेजर्स होते हैं, राइट, तो वहां पे क्या होते हैं दोस्तों, फंड मैनेजर होते हैं जिनका काफी अच्छा एक्सपीरियंस होता है, आठ दस बीस साल का। तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग अल्टीमेटली ये फंड हाउसेस होते हैं, ये A M, A M C companies होती है, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज। ये कौन सी कंपनीज होती हैं दोस्तों, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज। तो ये क्या करती हैं, आपका पैसा इनडायरेक्टली शेयर मार्केट में ही लगाएंगे। अब शेयर मार्केट के अंदर कुछ लिस्टेड कंपनीज होती हैं इनकी, ऐसा नहीं होगा कि ये हर कंपनी में पैसा लगाएंगे, ऐसा नहीं होगा दोस्तों। ये ऐसी लिस्टेड कंपनीज होंगी। फॉर एग्जांपल अगर आप mutual fund आप चूज कर रहे हो, ब्लू चिप फंड, अभी आगे मैं समझाऊंगा आपको ये फंड्स कैसे होते हैं, इक्विटी हो गया, डेप्ट हो गया, इस तरीके से हाइब्रिड फंड होते हैं, फ्लेक्सी कैप फंड होते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं, अल्टीमेटली आपका पैसा कहां लग रहा है भाई, शेयर मार्केट के अंदर। बट आपके बीच में कौन आ गए, आपके बीच में mutual funds आ गए, आपके बीच में एसेट मैनेजमेंट कंपनीज आ गई, ये आपके बीच में फंड मैनेजर आ गया। मतलब आपका पैसा है, अल्टीमेटली आपका पैसा, आपका पैसा शेयर मार्केट के अंदर लग रहा है, बट उसमें बीच में एक मैनेजर आ गया आपके पैसे को मैनेज करने वाला। अब क्या आपकी बिना परमिशन के वो आपके पैसे को निकाल सकता है? नो, कभी नहीं। तो इसलिए आप जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप जो SIP कर रहे हैं, वो SIP तब तक कंटिन्यू रहेगी जब तक आप चाहते हैं, जब तक आप उस इन्वेस्टमेंट को करना चाहते हैं। तो ये तो चीज थी कि भाई इन ये आपके बीच में mutual fund आ गया, अल्टीमेटली आपका पैसा शेयर मार्केट में लग रहा है। दूसरा तरीका होता है डायरेक्टली जा करके आप डीमेट अकाउंट खोला और आपने कुछ इंपॉर्टेंट सी कंपनीज लिस्ट करी और उन पे पैसा लगा दिया। बट वहां पे क्या होता है कि वो फ्लक्चुएशन जो होती है ना, वो बहुत दिक्कत देती है एक रिटेलर को। तो राइट, यहां पे समझने वाली बात है कि भाई अब इन एक चीज और मैं बताना चाहता हूं, जो ये mutual funds होंगे, जो ये कंपनीज होंगी, कोई भी कंपनी हो सकती है, वो लोग अपनी फीस भी चार्ज करते हैं, कुछ परसेंट उनका एग्जिट लोड भी होता है एंड फीस भी चार्ज करते हैं। वो चीज आपको पहले ही पता होनी चाहिए। सो, अब टाइप्स ऑफ mutual funds. अब देखो mutual funds के अंदर नॉर्मली बहुत सी टाइप्स होती हैं, जिसके अंदर आ, हमने तीन टाइप्स इंपोर्टेंट रखी हैं, इक्विटी, फिर उसके बाद हाइब्रिड फंड्स, फिर हो गया डेप्ट फंड। अब इक्विटी फंड्स जो होते हैं वो नॉर्मली आपका पैसा कौन सी कंपनीज में लगाएंगे। अब देखो जब आप चूज करते हो ना फंड, फंड चूज करने से पहले ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। वो डायरेक्टली आपका पैसा ऐसी कंपनीज में लगाएंगे जो ग्रोइंग कंपनीज होती हैं, जो जिनके अंदर वैल्यू वैल्यूएशन ज्यादा होता है। फॉर एग्जांपल जिस कंपनी की वैल्यू ज्यादा है, राइट, अब बिग कंपनीज आप लेकर चलो, फॉर एग्जांपल हो गया रिलायंस हो गया, राइट, HDFC हो गया, आईटीसी हो गया, इस तरीके की बहुत सी कंपनीज होती हैं। अल्टीमेटली पैसा शेयर में ही लगेगा आपका, पैसा कहीं और नहीं लगेगा, बट डायरेक्टली ये इक्विटी के थ्रू ब्लू चिप, राइट, जिसको आप ब्लू चिप फंड बोलते हैं, राइट, ब्लू चिप फंड में आपका पैसा लगेगा, फ्लैगशिप, फ्लैगशिप फंड में आपका पैसा लगेगा। इक्विटी के अंदर आप ये समझो कि वो डायरेक्टली आपका large cap, mid cap, small cap में पैसा लगा रहे हैं। आप नॉर्मल सोच के चलो कि वो निफ्टी फिफ्टी के अंदर पैसा लग रहा है आपका, अगर इक्विटी की आप बात करोगे तो। ये चीज आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद होते हैं दोस्तों हाइब्रिड फंड। अब हाइब्रिड फंड थोड़े से, अ, डिफरेंट होते हैं, हालांकि ये पैसा लगाते हैं शेयर मार्केट के अंदर, बट ये अपने पैसे को थोड़ा डाइवर्सिफाई कर देते हैं। हालांकि थोड़े रिटर्न कम निकलते हैं, अ, इक्विटी में रिस्क भी ज्यादा होता है, समझना, इक्विटी में आपका रिस्क भी ज्यादा होता है और रिटर्न भी ज्यादा होता है। अभी देखोगे आप स्मॉल कैप कंपनीज ने कितना अच्छा रिटर्न हमें दिया है। रिसेंटली अगर हम 2023 की बात करें, 2023 की अगर हम बात करें तो स्मॉल कैप कंपनीज दोस्तों 40% से ज्यादा mutual funds ने रिटर्न दिया है, स्मॉल कैप फंड्स ने, राइट। एंड मिड कैप का है 33% अप्रोक्स। हालांकि ये, अ, अ, रिटर्न्स हैं ये अप एंड डाउन तो चलते हैं भाई मार्केट के अंदर, बट अल्टीमेटली अगर हम एक राउंड फिगर में लेकर के चलें तो इक्विटी से हमें 12 से 18% का रिटर्न एक्सपेक्टेड होता है, आ, साल का एक्सपेक्टेड होता है। हालांकि कभी-कभी नेगेटिव होता है, बट कभी-कभी 30-40% होता है, तो वो अप एंड डाउन में वो फ्लक्चुएशन होती है जो वो एडजस्ट हो जाती है। अब देखो हाइब्रिड फंड्स क्या होते हैं, ये मल्टी कैप फंड में पैसा लगाते हैं आपका। अब मल्टी कैप फंड्स में क्या होगा, कुछ पैसा देखो आपका डेप्ट में लगाएंगे, यानी गवर्नमेंट लोन्स में लगाएंगे, कुछ, अ, पैसा गवर्नमेंट बॉन्ड्स में जाता है आपका, जैसे सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड्स हो गए। तो इस तरीके से multi cap fund and flexi cap fund दोनों में से आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। ये आपका पैसा क्या करेंगे, स्मॉल कैप में भी लगाएंगे, मिड कैप में भी लगाएंगे, लार्ज कैप में भी लगाएंगे, इस तरीके से कुछ पैसा आपका डेप्ट में भी लगाएंगे, मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में आपका पैसा लगता है, जो सरकारी, अ, कंपनीज होती हैं एंड जो सर, सरकारी जो बॉन्ड्स होते हैं आपके, उनमें पैसा लगा, लगाया जाता है, कुछ पैसा, बहुत ज़्यादा नहीं। इसके हालांकि आपका सिस्टम होता है, इनका एक, अ, अ, वेटेज होता है कि हम मान के चलते हैं 100% पैसा हमारे पास है, 100% पैसा फॉर एग्जांपल हमारे पास है, यानी 100%, अ, जो हमारे पास अमाउंट है, मान के चलो दस हजार रुपये हमारे पास है, दस हजार रुपये से पी में से दोस्तों ये 8% से ज्यादा कभी भी किसी एक सेक्टर के अंदर नहीं लगाते हैं mutual fund कंपनीज। 8% से ज्यादा कभी भी चेक करके देखना आप, वेटेज नहीं होती किसी एक पर्टिकुलर शेयर की, मैक्सिमम सबसे ज्यादा मैंने आपको बता दिया। इसके बाद होता है देखो छह परसेंट, पांच परसेंट, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट, ऐसे चलती है इनकी वेटेज, राइट। सो इसके बाद दोस्तों जो अगला टाइप होता है वो होता है डेप्ट mutual funds. अब ये mutual funds नॉर्मली कौन लोग यूज कर सकते हैं जिनको रिस्क नहीं लेना, जिनको ये है कि भाई मुझे सात आठ परसेंट रिटर्न मिल जाए बट रिस्क कम रहे मेरा, जिसमें मुझे साल का सात आठ परसेंट रिटर्न मिल जाए, मुझे बस रिस्क नहीं चाहिए भाई ज्यादा, तो वो लोग यहाँ पैसा लगाते हैं। लाइक इसमें पैसा नॉर्मली कहाँ लगता है आपका? पब्लिक बॉन्ड्स में हो गया, गवर्नमेंट सेक्टर्स हो गया, पेंशन हो गया, पीपीएफ फंड हो गया, राइट, गोल्ड बॉन्ड हो गया, गवर्नमेंट बॉन्ड्स हो गए, लाइक जैसे सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड होता है, वो ये डेप्ट में आपका वहां पे पैसा लगता है। हालांकि इसके अलावा भी बहुत सी टाइप्स होते हैं mutual fund के अंदर, जो मेनली मेन टाइप्स हैं जिसमें आपका पैसा लगता है। सो now guys, यहां पे हम आपको एक चार्ट दिखाते हैं जिसमें अगर हम अपने पैसे को एक लाख रुपए को मान के चलते हैं, आज हमने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया है अगले बीस सालों के लिए, तो हमारे पैसे का क्या होगा, किस किस सेक्टर में। देखो, अगर आपका पैसा कैश में पड़ा है भाई, अगर आपका पैसा कैश में रखा है, यानी आपने एक लाख रुपए निकाले और अपनी तिजोरी में रख दिया, फॉर एग्जांपल हमारे पूर्वज जो भी हैं, अगर उन्होंने वन लाख रुपीस अपनी तिजोरी में रखे थे तो वो बीस साल बाद उनका क्या होगा वो भी हम डिस्कस करेंगे। एंड इसके बाद दोस्तों, अगर आपने सेविंग में पैसा रखा है, देखो मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, वो पैसा सेविंग में पड़ा रहने देते हैं कि भाई ठीक है बैंक अकाउंट में पैसा पड़ा है और मुझे उसमें दो तीन चार परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है, राइट। एंड इसके बाद कुछ मैक्सिमम लोगों की जो इन्वेस्टमेंट होती है वो होती है एफडी, राइट। एफडी में अगर वो पैसा रखते हैं, अगर वो डेप्ट mutual funds में, गोल्ड में, इक्विटी फंड में पैसा रखते हैं, तो उनके पैसे का क्या होगा अगले अगले बीस साल के बाद, राइट। अब देखो भाई, अगर कैश में आपका पैसा पड़ा है ना, तो ये मान के चलो कि वो जीरो हो जाएगा अगले बीस साल के अंदर। अब मैं क्यों क्यों बोल रहा हूं, देखो अगर रिटर्न की बात करें, रिटर्न तो जीरो है भाई। अगर आज आप तिजोरी में एक लाख रुपए डाल के रख दोगे तो वो एक लाख का एक लाख ही रहने वाला है। अल्टीमेटली आपको दिखेगा, आज से बीस साल बाद भी आपको एक लाख रुपए दिखेगा, बट अगर हम उसकी एक्चुअल वैल्यू देखेंगे ना उस टाइम पे, वो जीरो हो जाएगी। Because क्योंकि आप देखोगे एप्रिसिएशन कितना हो रहा है, राइट। इसमें तो जीरो एप्रिसिएशन हो रहा है, कुछ भी एप्रिसिएशन नहीं है। बस एक लाख रुपया आज पड़ा है तो वो एक लाख रुपए का ही रहने वाला है बीस साल के बाद। बट बीस साल के बाद एक लाख की वैल्यू देखोगे आप तो वो कहीं ना कहीं जीरो के आसपास ही होगी। क्यों? क्योंकि भाई महंगाई कितनी बढ़ रही है दोस्त, आप देखोगे सात परसेंट के हिसाब से महंगाई बढ़ रही है, तो सात परसेंट के हिसाब से महंगाई बढ़ रही है, इस, इसका मतलब है कि भाई आठ नौ साल में आपका पैसा, आपकी महंगाई डबल हो रही है, यानी एक लाख का जो पैसा है वो पचास हजार रुपए रह जाएगा अगले पांच सात साल के अंदर, तो वो अगले बीस साल के अंदर तो वो भाई दस हजार रुपए उसकी वैल्यू रह जाएगी, राइट। तो यानी जो चीज आज एक लाख रुपए की आ रही है वो अगले बीस साल के बाद बीस हजार रुपए की नहीं आएगी भाई, अगले बीस साल के बाद वो दो लाख तीन लाख की आएगी। अगर आप देखोगे आज से पहले, अगर आप नॉर्मली देख पा रहे होंगे कि सेविंग में आपने पैसा रखा है, सेविंग में आपको ढाई तीन परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है सेविंग के अंदर, तो अगर आप पहले महीने पैसा रखते हो एक लाख तीन हजार रुपए होता है, तो लास्ट में अगर आप अल्टीमेटली जाकर के देखोगे तो वो एक लाख बयासी हजार रुपए होगा। मतलब ऑलमोस्ट डबल हम मान के चलते हैं, बीस साल के अंदर आपका पैसा सेविंग के अंदर रखा है, ऑलमोस्ट डबल हो रहा है। अगर एफडी के अंदर आपने पैसा रखा है, एफडी के अंदर पैसा रखा है, मैं एफडी का रेट ऑफ इंटरेस्ट नॉर्मली लेके चल रहा हूं सिक्स परसेंट, हालांकि कभी-कभी सेवन परसेंट तक भी मिलता है, कभी-कभी फाइव पॉइंट फाइव परसेंट भी आपको देखने को मिलता है। तो एक लाख रुपया पहले साल कितना होगा, एक लाख छह हजार रुपया। हालांकि चार्ट आप भी देख सकते हैं। इसके बाद अगर बीसवें साल हम उस पैसे को देखेंगे वो तीन लाख इक्कीस हजार रुपये होता है। हालांकि एफडी में आपकी जो आपकी महंगाई बढ़ रही है, जो आपकी इन्फ्लेशन बढ़ रही है, उसको आप एटलीस्ट थोड़ा सा बीट कर सकते हो। बस आप नॉर्मली जो आपकी पैसे की वैल्यू आज एक लाख है वो तीन लाख रुपए की वैल्यू रहेगी। बस ये चीज आप सोच के चल, चल सकते हैं कि एफडी में एटलीस्ट आपका जो इन्फ्लेशन है उसको आप बीट कर पा रहे हो। डेप्ट mutual fund की अगर हम बात करें तो सेवन परसेंट इंटरेस्ट में नॉर्मली इसमें लेकर के चल रहा हूं। तो राइट, अगर आप देखोगे वन लाख सिक्स थाउजेंड रुपीज यानी एक लाख छह हजार रुपीज वो आज की डेट में रहेगा अगर आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं एक साल का। तो उसके बाद देखोगे वो तीन लाख पैंसठ हजार रुपया, तीन लाख पैंसठ हजार रुपया होगा अगले बीस साल के बाद। ये कैलकुलेटेड रिटर्न्स हैं प्रीवियस डाटा के अकॉर्डिंग कि जो आज से पहले मार्केट ने रिटर्न दिया है उसके अकॉर्डिंग ये डाटा है। अब इसके बाद दोस्तों जो आता है वो होता है गोल्ड इन्वेस्टमेंट, यानी गोल्ड की इन्वेस्टमेंट काफी अच्छी मानी जाती है, बट कहां कौन से गोल्ड में इन्वेस्ट करना चाहिए ये कोई नहीं बताता भाई। ये तो सब बोलते हैं कि गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना अच्छा होता है, बट अगर आप गोल्ड की ज्वेलरी बाय करते हो, देखो नॉर्मली अगर आप यूजेस के लिए ले रहे हो तो वेल बहुत अच्छी बात है, बट अगर गोल्ड के ज्वेलरी के अंदर आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो उसमें आपको सभी को पता होगा मेकिंग चार्ज हो गया, जीएसटी हो गया, आपका काफी चार्जेस आपसे लिए जाते हैं। हालांकि हम इसके ऊपर बाद में बात करेंगे गोल्ड के ऊपर। सो राइट, अगर गोल्ड के में आज दोस्तों आप एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं, राइट, एक लाख रुपए अगर गोल्ड में आप इन्वेस्ट करते हैं तो बारह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट तो नॉर्मली गोल्ड के अंदर आपको एप्रिसिएशन मिल ही जाता है। तो अगर हम उस हिसाब से देखें तो अगले बीस साल में जो आज आपने एक लाख रुपए का गोल्ड लिया है ना, अगले बीस साल में वो दस लाख रुपए का हो जाएगा, जो उसके डाटा के अकॉर्डिंग है। बारह परसेंट ईयरली एप्रिसिएशन हो रहा है तो बारह परसेंट के हिसाब से वो दस लाख रुपए का आपका गोल्ड दस बीस साल के बाद हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं इक्विटी फंड, जिसमें हम बारह से पंद्रह परसेंट का जो एप्रिसिएशन है, रेट ऑफ गेन है, वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो पहले साल आपका पैसा कितना हो जाएगा, एक लाख सोलह हजार रुपए, और बीसवें साल अगर आप उस पैसे को देखोगे दोस्तों वो अराउंड ट्वेंटी लाख हो जाएगा, यानी बीस लाख रुपया।
बीस लाख रुपया। यानी यहाँ पे आप क्या इन्फ्लेशन को बीट कर पाओगे? डेफिनेटली आप बीट कर पाओगे, बट लेकिन ये डाटा प्रीवियस है जो आज से पहले मार्केट के अंदर हुआ है, उस डाटे के अकॉर्डिंग आपको चीज बताई गई है। बट अगर आपने देखा होगा कि मार्केट के अंदर क्रैश आते हैं, आपने देखा होगा 2008 का क्रैश, आपने देखा होगा 2020 का क्रैश, तो चलो सबने देखा ही होगा। तो कोविड के टाइम पे आपने देखा कितना क्रैश आया मार्केट के अंदर। लोग बोल रहे थे कि भाई दस हजार, भाई पांच हजार निफ्टी आ जाएगा, बट क्या हुआ भाई? कुछ नहीं हुआ ना। आज देखो निफ्टी यार बाईस हजार पे खड़ा है, इक्कीस हजार पे खड़ा है आज निफ्टी, इक्कीस हजार चार सौ के आसपास था रिसेंटली अगर हम बात करें तो। मतलब जितना क्रैश आएगा उतना बूम मिलेगा मार्केट को एक साल के अंदर। इस साल का आप रिटर्न देखो निफ्टी का कितना अच्छा रिटर्न निकल रहा है, प्लस आप mutual funds का रिटर्न आप देखो यार, जिस भाई ने एक साल के अंदर, जिस भाई ने दिवाली के दिवाली के दिन इन्वेस्ट किया होगा ना मुहूर्त ट्रेडिंग पे, उनका भाई पैसा पंद्रह परसेंट आराम से, पंद्रह परसेंट अप्रिशिएट आराम से हुआ होगा भाई विद इन आप देखोगे three to four months, three to four months, बहुत अच्छा रिटर्न। सो राइट, इस तरीके से दोस्तों ये रिटर्न कैलकुलेटेड मैंने आपको दिखाया है और mutual fund के अंदर मैंने आपको रिटर्न दिखाया है कि अगर हम इक्विटी फंड चूज करते हैं तो इक्विटी इक्विटी फंड का आप रिटर्न देख सकते हैं। अगर आप आज हम वन लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं लमसम में, लमसम होता है वन टाइम इन्वेस्टमेंट, अगर हम वन टाइम में किसी फंड के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो it's more about twenty lakh rupees हो जाएगा, यानी ट्वेंटी टाइम्स आपका पैसा हो जाएगा ट्वेंटी ईयर्स के बाद। सो गाइज अब कुछ लोग यहाँ पे ये भी कह सकते हैं कि भाई बीस साल किसने देखे हैं, अगले बीस साल किसने देखे, राइट। उन लोगों को मैं बताना चाहता हूं, देखो अगर देखो देखे किसी ने नहीं है बीस साल, बट फ्यूचर में क्या होगा किसी को नहीं पता। बट एक चीज आप देखोगे, आज से पहले अगर आप देखो बीस साल पहले अगर एमआरएफ का शेयर का एग्जांपल मैं आपको दूं, ऐसे बहुत से शेयर्स हैं, ऐसे बहुत से फंड्स हैं जो कई गुना रिटर्न आपको दे देते हैं। अगर आप फॉर एग्जांपल बीस साल पहले किसी भाई ने लगाए भी होंगे, देखो कोई ना कोई होगा डेफिनेटली जिसने लगाए होंगे, अगर आपको पता है तो आप comment बॉक्स में comment जरूर करना। अगर एमआरएफ के शेयर में एक लाख रुपया कोई लगाता ना, एक हजार रुपए का शेयर था उस टाइम पे, एक हजार रुपए का, आज शेयर का भाव देखो आप, आज शेयर का भाव एक लाख चालीस हजार रुपया है, एक लाख चालीस हजार रुपया। एक हजार शेयर भाई, सौ शेयर अगर वो वन लाख में खरीदता, काउंट करके बताना मुझे कितना वैल्यूएशन हुआ, करोड़ों रुपए में जाता भाई, करोड़ों रुपए में, राइट। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। अब दोस्तों यहां पे हम डिस्कस करेंगे भाई बेनिफिट्स क्या है mutual fund के अंदर। देखो आप लोग इन्वेस्ट तो करना चाहते हैं, SIP करना चाहते हैं, बेस्ट जो इन्वेस्टमेंट का तरीका है वो है दोस्तों SIP, सिस्टमैटिक investment प्लान। इसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैसे SIP क्या होती है, क्या बेनिफिट है, कैसे करते हैं, हर चीज हम डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोस में। तो मेन चीज क्या है भाई, mutual fund के अंदर आपको एक हैबिट लग जाएगी इन्वेस्ट करने की। अगर आपके पास महीने का पांच सौ रुपया होता है ना, मैं बोलता हूं कि पांच सौ रुपया आप इन्वेस्ट करना स्टार्ट करो, हजार रुपया आप इन्वेस्ट करना स्टार्ट करो, कम से कम अपना जितना पैसा है आप उतना पैसा इन्वेस्ट करना स्टार्ट करो। क्यों? क्योंकि दोस्तों आपके छोटा सा पैसा जो है ना, वो छोटे छोटे पैसे वो आपके mutual fund नॉर्मली मैं आपको बताना चाहता हूं अप्रोक्स 40 से 50 कंपनीज में आपका पैसा लगाता है। जो सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट होती है वो 40 से 50 कंपनीज, यानी हजार रुपये अगर आप महीना लगा रहे हो तो वो हजार रुपया महीना आपका 40 कंपनीज में लगने वाला है। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। आप 40 बिजनेस के ऑनर बन रहे हो, चाहे 0.001% ही है, बट एटलीस्ट आपकी कुछ वैल्यू तो हो रही है ना उस बिजनेस के अंदर। अगर वो ग्रो करेंगे आपका हजार रुपया भी ग्रो करेगा। तो इस तरीके से धीरे धीरे आप, जैसे आप SIP बनाओगे ना, बहुत बेनिफिट आपको होगा फ्यूचर में। वेल्थ क्रिएशन, राइट, बिल्कुल आप वेल्थ बना सकते हो अपनी। देखो आज आप हजार रुपए की वैल्यू देखोगे, आज आपको हजार रुपये बहुत बड़ी वैल्यू नहीं लगेगी, बट जब वो धीरे धीरे एक हजार रुपया, दो हजार रुपया, तीन हजार रुपया, चार चार पाँच दस, ऐसे करके जब एक वैल्यू क्रिएट होगी ना, तो आपकी एक वेल्थ क्रिएट होगी। एंड उसके ऊपर जब रिटर्न मिलेगा ना आपको, अगर मान के चलो आपको आपकी वैल्यू दस लाख रुपए होगी, अगर दस लाख के ऊपर आपको दस परसेंट भी, दस परसेंट भी आपको गेन मिलता है तो भाई एक लाख रुपया होता है। तो अगर पंद्रह परसेंट गेन होता है तो डेढ़ लाख रुपया आपका ईयरली बनेगा एक दस लाख रुपए के ऊपर। तो इसमें कंपाउंडिंग चलता है, ये चीज हम आगे डिस्कस करेंगे। एंड इसके बाद देखो mutual fund में कहीं ना कहीं रिस्क रिडक्शन आप कर देते हो। रिस्क रिडक्शन का मतलब रिस्क आपका कम हो जाता है जब आप mutual fund में पैसा लगाते हो। क्यों हो जाता है? उसके अंदर देखो आपको फंड मैनेजर मिलता है, आपको एक्सपीरियंस बंदा मिलेगा भाई, कोई भी फंड मैनेजर जो आपका पैसा मैनेज करेगा। यानी आप एटलीस्ट ये सोच सकते हो कि मेरा जो पैसा है वो कहीं ना कहीं सेफ हाथों में है, वो अच्छे से उसको मैनेज करेंगे, राइट। दूसरी चीज प्रॉपर फंड मैनेजर जो हमने अभी डिस्कस किया। दूसरी, इसके बाद होता है डाइवर्सिफिकेशन। देखो डाइवर्सिफिकेशन का बेनिफिट मिलता है आपको फ्लेक्सी कैप फंड में, मल्टी कैप फंड में। उसमें क्या होता है, आपका पैसा, जैसे मैं, मैंने आपको बताया कि 40 से 50 कंपनीज में आपका पैसा लगेगा। पहली चीज कि आपको खुद चूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि भाई पीई रेशियो देखो मैं इस कंपनी की क्या है, इस कंपनी की वैल्यूएशन कितनी है, डेब्ट तो नहीं है, इस कंपनी के ऊपर लोन तो नहीं है, कर्जा तो नहीं है। आपको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है, आपको बस बेस्ट फंड चूज करने की जरूरत है कि ये फंड की परफॉर्मेंस कैसी है, इस फंड के अंदर एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है, एयूएम कैसा है। अगर देखो ज्यादा पैसा वो कंपनीज मैनेज कर रही है, उसके जो फंड मैनेजर हैं वो कैसे मैनेज, मैनेज कर रहे हैं उस पैसे को, वो चीज भी देखना इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक और चीज मैं बताना चाहता हूं, एग्जिट लोड कितना है ये भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो invest small amount, mutual fund में आप हजार रुपया भी महीना इन्वेस्ट कर सकते हो, दो पांच सौ रुपया महीना भी इन्वेस्ट कर सकते हो आप। कोई आपको ये नहीं है कि आपको लार्ज अमाउंट इन्वेस्ट करना है। और मेरे अकॉर्डिंग भाई आपको इन्वेस्टमेंट तो स्टार्ट करना ही चाहिए। जिंदगी में ट्रेडिंग करो ना करो, पैसा कमाते हो, अगर आप सैलरीड एम्प्लॉयड हो तो भाई आपके पास महीने के दस हजार रुपए आते हैं, तो उसमें से आप बीस परसेंट निकालो इन्वेस्ट करने के लिए, क्योंकि भाई वो बीस परसेंट आज आपको चुभ सकता है, बट जब वो दस साल बाद उस पैसे को देखोगे ना आप, तो आप बोलोगे कि यार मैंने बहुत अच्छी एक वीडियो देखी जिसमें एक भाई ने मुझे इन्वेस्टमेंट की एडवाइस दी और आज मेरे वो दो दो हजार रुपये लाखों रुपए में बदल गए। ये चीज आपको बाद में पता चलेगी। अब देखो फाइनेंशियल गोल, राइट। अभी रिसेंटली मैंने खुद भी एक फाइनेंशियल गोल रखा था, तो मैंने mutual fund में इन्वेस्ट किया था। आप अपना एक फाइनेंशियल गोल रख सकते हो कि भाई अगर आप देखो आप मैरिड हो, आपके अपने बच्चों के लिए आप प्लान कर सकते हो कि भाई मैं पाँच सौ रुपये महीना इन्वेस्ट करूंगा अपने बच्चे के लिए और उस पैसे को मैं अठारह बीस साल तक निकालूंगा। तो अगर आप देखोगे आपकी इन्वेस्टमेंट तो हो गई, आप हजार रुपये महीने इन्वेस्ट करो, साल के बारह हजार आप इन्वेस्ट कर रहे हो, आपने बीस साल इन्वेस्ट किया, आपने दो लाख चालीस हजार रुपये आपने इन्वेस्ट किया, तो वो दो लाख चालीस हजार रुपया जब आप देखोगे, जब देखोगे ना उस पैसे को आप, तो वो आपको बहुत ज्यादा दिखने वाला है। मतलब वहां पे भी आपका बेनिफिट होगा, प्लस आपका एक फाइनेंशियल गोल भी वहां पे कंप्लीट होगा। दूसरी चीज, आपको यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी मिलती है। ट्रांसपेरेंसी का मतलब क्या हुआ, जैसे आप mutual fund में आते हो तो आप उस पैसे को देखोगे, जब आप अपने पैसे को देखोगे तो आपको बिल्कुल नजर आने वाला है कि भाई आज कितना पैसा है, कितना है। फ्यूचर में मान के चलते हैं, देखो आज आपके पास पैसा आ रहा है, मान के चलते हैं, भगवान करे ऐसा कभी ना हो, बट मान के चलो आज आपके पास आपकी सैलरीड हो, आपकी जॉब है, अगर आज आपको पैसा आ रहा है, इन फ्यूचर हो जाए कि कुछ मिस हैपनिंग हो जाए, आपके पास पैसा ना आए, तो यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी आपको मिलती है कि आप अपने पैसे को निकाल सकते हो जब आपका दिल चाहे। आज, आज आपने इन्वेस्ट किया, कल निकालना है भाई कल निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट दूसरी चीज आपको समझनी होगी कि यहाँ पे आप रिटर्न्स देख सकते हो कि भाई आज कितना रिटर्न ग्रो किया है, कल कितना, बट उस चीज से आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अगर देखो किसी mutual fund के अंदर आप इन्वेस्ट कर रहे हो और आपके पास रेगुलर इनकम सोर्स है जहां से आपको रेगुलर पैसा आ रहा है, तो आप कभी भी mutual fund को मत छेड़ो। और उसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट करते रहो, करते रहो, करते रहो, वो इन्वेस्टमेंट डिप्स में भी होगी। मान के चलो इस महीने मार्केट बुलिश था, राइट, अब जनवरी के महीने में आपने देखा कितनी तगड़ी करेक्शन है, दिसंबर में बुलिश था, दिसंबर में दिसंबर में आपका पैसा दिसंबर में भी लगा, आपका पैसा जनवरी में भी लगेगा, आपका पैसा फरवरी में भी लगेगा, मार्च में भी लगेगा। इस तरीके से आपको मार्केट की वॉलेटिलिटी से, मार्केट के जो अप्स एंड डाउन्स होते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, इसलिए आपको वहां पे ट्रांसपेरेंसी देखने को मिलती है। इसके बाद दोस्तों टैक्स बेनिफिट मिलते हैं। अगर आप लार्ज अमाउंट थोड़ा सा इन्वेस्ट करना चाहते हो, लाइक पचास हजार, एक लाख, दो लाख, पांच लाख, तो उसमें आप E L S S funds भी आप यूज कर सकते हो mutual funds के अंदर। ऐसे फंड्स भी आपको मिलते हैं जिसमें हालांकि तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है, कुछ फंड्स के अंदर पांच साल का लॉक इन पीरियड होता है, तो उन फंड्स को आप पांच साल से पहले छेड़ नहीं सकते, बट लेकिन एटलीस्ट उसमें आपको टैक्स बेनिफिट मिलता है। अब टैक्स बेनिफिट का क्या मतलब है आप सभी को पता ही होगा। उसमें आपका जो गेन करोगे ना आप, फॉर एग्जांपल आप एक लाख रुपए डाल रहे हो, एक लाख के ऊपर जो गेन करोगे आप, उसके ऊपर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। हालांकि एक लाख के ऊपर तो कोई टैक्स ही नहीं लगता, बट फिर भी आ, आपको mutual funds के अंदर टैक्स बेनिफिट भी देखने को मिलते हैं। सो राइट, ये थे दोस्तों बेनिफिट्स mutual fund के अंदर कि क्या-क्या मेन बेनिफिट्स हैं।
इसके अलावा दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूं, अगर आप mutual fund के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो इसके लिए आपको एक डीमेट एंड ट्रेडिंग अकाउंट की रिक्वायरमेंट होगी। किसकी रिक्वायरमेंट होगी दोस्तों? डीमेट एंड ट्रेडिंग अकाउंट की। हालांकि हम अभी आपको आगे सिखाएंगे भी नेक्स्ट वीडियो में कि भाई mutual fund में SIP कैसे होती है, कैसे आपको SIP करनी है। तो अगर आप डीमेट ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करना चाहते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा दोस्तों, जाना है उस लिंक पे। हम लोग यूज करते हैं Angel One ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का। आप Angel One पे अपना demat and trading account open कर सकते हो। जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा वहां पे जाकर के आपको अकाउंट ओपन कर लेना है। अगर आपके पास कोई और डीमेट अकाउंट है तो कोई बात नहीं, उसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपके पास कौन सा डीमेट एंड ट्रेडिंग अकाउंट है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में comment करना, हम आपके लिए उस पर भी डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे। सो आई होप दोस्तों आपको समझ आया होगा कि भाई mutual funds क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं एंड क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे भाई SIP कैसे करते हैं mutual fund के अंदर, SIP क्या होती है, क्या-क्या बेनिफिट हैं। सो राइट गाइज, उम्मीद करता हूं आपको वीडियो समझ आ गया होगा और इन्वेस्टिंग की सीरीज हम आप सभी के लिए स्टार्ट कर रहे हैं, ये जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मिलेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।